नमस्कार, आप देख रहे हैं एमपी न्यूज़ 24 और मैं हूँ आपके साथ कंचन।
सहस्त्राब्दी वर्ष से संचालित और नीति आयोग भारत सरकार से संबद्ध एनवायरनमेंट और social welfare society Khajuraho, Madhya Pradesh और अग्रवाल कन्या महाविद्यालय राजस्थान के संयुक्त तत्वाधान में देश विदेशों के विश्वविद्यालय और छत्तीस शैक्षणिक संस्थाओं के साथ मिलकर कोविड 19 के कारण विश्व पर्यावरण दिवस कार्यक्रम ऑनलाइन माध्यम से आयोजित किया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि प्रोफेसर गंगाराम जाखड़, पूर्व कुलपति महाराजा गंगा सिंह विश्वविद्यालय बीकानेर और विशिष्ट अतिथि प्रोफेसर बी आर बामनिया, पृथ्वी विज्ञान विभाग मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय उदयपुर अग्रवाल शिक्षण संस्थान अध्यक्ष ओम प्रकाश गुप्ता धर्म कांटा और प्रोफेसर एल एन हर्ष जोधपुर ने इस संबंध में उद्बोधन दिया। मुख्य अतिथि ने अपने उद्बोधन में बताया कि पर्यावरण दिन प्रतिदिन नष्ट होता जा रहा है, वन क्षेत्र सिमटते जा रहे हैं। उन्होंने कार्बनिक प्लास्टिक द्वारा वातावरण पर पड़ने वाले दुष्प्रभावों के बारे में चिंता व्यक्त की है। संस्थान अध्यक्ष ने सभी जुड़े हुए सदस्यों का स्वागत करते हुए पर्यावरण की सुरक्षा को जीवन के लिए महत्वपूर्ण बताया और प्रदूषण को पर्यावरण के लिए खतरा बताया। ईएसडब्ल्यू सोसाइटी के अध्यक्ष डॉक्टर अश्विनी कुमार दुबे ने बताया कि यदि मानवीय हस्तक्षेप इकोसिस्टम के साथ इसी तरह से चलता रहा तो आगामी समय में मानव का जीवन संकट से घिर जाएगा। हमें खदान, जल और पौधों का संरक्षण करना नितांत आवश्यक है। कार्यक्रम का संचालन डॉक्टर स्वाति संवत्सर, निदेशक जलश्री जलगांव महाराष्ट्र ने किया। इस कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे डॉक्टर जयंत चौधरी आसाम ने अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण विदों को मंच साझा करने के लिए मिस्र, बांग्लादेश, सूडान, इंडोनेशिया, मलेशिया, नेपाल, दक्षिण अफ्रीका, इजिप्ट और अन्य कई देशों से आमंत्रित किया। कार्यक्रम में राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण विदों ने अपने अपने बहुमूल्य विचार व्यक्त किए। कार्यक्रम के अंत में महाविद्यालय प्राचार्य डॉक्टर सत्यप्रकाश मेहरा ने सभी ऑनलाइन माध्यम से जुड़े हुए सदस्यों और प्रतिभागियों का आभार और धन्यवाद व्यक्त किया और सभी चर्चाओं को समग्र रूप से पुस्तक के माध्यम से प्रकाशित करने की घोषणा की। कार्यक्रम के संचालन में तकनीकी रूप से डॉक्टर संजय चौबे, प्रकाश चंद्र शर्मा, दिनेश कुमार गुप्ता ने सहयोग किया। छतरपुर से एमपी न्यूज़ 24 के लिए चैनल हेड जैन द्विवेदी की खास रिपोर्ट।
आज विश्व पर्यावरण दिवस के उपलक्ष्य में environment and social welfare society Khajuraho एवं अग्रवाल कन्या महाविद्यालय राजस्थान के संयुक्त तत्वावधान में देश की जानी मानी संस्थाएँ, विश्वविद्यालय जैसे विक्रम विश्वविद्यालय उज्जैन, एमडीएस विश्वविद्यालय अजमेर और मोहनलाल सुखाड़िया यूनिवर्सिटी के साथ अन्य लगभग तीस बत्तीस संस्थाओं को लेकर के एक इंटरनेशनल डायलॉग कार्यक्रम का आयोजन किया गया था, जो संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा जो थीम निर्धारित की गई थी उस थीम पर हमने कार्यक्रम आयोजित किया है और यह थीम थी इकोसिस्टम रिस्टोरेशन। हम आपको अवगत कराना चाहते हैं कि आज के इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए थे प्रोफेसर गंगाराम जाखड़, पूर्व कुलपति महाराजा गंगा सिंह विश्वविद्यालय बीकानेर, और विशिष्ट अतिथि के रूप में हमारे बीच में उपस्थित थे प्रोफेसर बी आर बामनिया, पृथ्वी विज्ञान विभाग से थे मोहनलाल सुखाड़िया यूनिवर्सिटी उदयपुर से। और साथियों, हम आपको बताना चाह रहे हैं कि इस कार्यक्रम में भारत के अलावा अन्य देशों से भी विषय विशेषज्ञ शामिल हुए थे, जिनमें मिस्र, बांग्लादेश, सूडान, इंडोनेशिया, मलेशिया, नेपाल, दक्षिण अफ्रीका जैसे देशों से प्रतिनिधि इस कार्यक्रम में शामिल हुए थे। और ख़ासतौर से जो बात निकल कर के आई है वो ये थी कि हमें अपने खाद्य, जल और ऑक्सीजन जो आज के समय में ज्वलंत समस्या बनती जा रही है, उनको ध्यान देने की आवश्यकता है, इस ओर ध्यान देने की आवश्यकता है। जनसंख्या वृद्धि और मानवीय हस्तक्षेप इकोसिस्टम के साथ, ये प्रमुख कारण हैं जो कि हमारे इकोसिस्टम को डिग्रेडेट कर रहे हैं, चाहे वो हमारा एक्वेटिक इकोसिस्टम हो, चाहे वो हमारा टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम हो या वायवीय इकोसिस्टम। अगर समय रहते इन मानवीय हस्तक्षेप को नहीं रोका गया तो निश्चित तौर पर आगे आने वाले समय में मानव का जीवन अस्तित्व संकट में पड़ जाएगा, इसमें कोई दो मत नहीं है। हमारा आप सभी लोगों से यही आग्रह है कि हम जहाँ पर रहें अपने इकोसिस्टम के प्रबंधन के बारे में विचार विमर्श करें और अधिक से अधिक मात्रा में पृथ्वी पर वृक्ष लगा करके ऑक्सीजन संतुलन बनाए रखें, जिससे आगे आने वाले समय में जलवायु परिवर्तन, ग्लोबल वार्मिंग जैसी भीषण समस्या से मानव जाति को बचाया जा सके। मैं डॉक्टर अश्वनी कुमार दुबे, अध्यक्ष, environment and social welfare society, Khajuraho.